Friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं unique civil make yourself unique. दोस्तों आप सबकी एक क्वेरीज थी कि सर थोड़ा बहुत shear wall के बारे में बताइए, तो आज का जो वीडियो है थोड़ा बहुत नहीं, कंप्लीटली shear wall के बारे में आप each and everything about shear wall जानने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद। ये वीडियो भी मेरे जो लाइव सेशन है उसी का एक पार्ट है और मेरे लाइव सेशंस में मैं हर एक जो भी हमारा सॉफ्ट टॉपिक होता है उससे पहले उसका जो बेसिक्स होता है पहले मैं वो कवर करता हूँ। तो वो बेसिक्स है, इसका मैंने बेसिक्स यहाँ पे बताया हुआ है। इसमें ईच एंड एवरीथिंग आपको shear wall के बारे में पता चल जाएगा। और आप सबको मैं हमेशा बोलता हूँ कैलकुलेटर है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर अगर आप सोच रहे होगे कि मैं सॉफ्टवेयर के थ्रू अपनी जॉब को फिक्स कर लूंगा, बिल्कुल भी नहीं। Software is just like a calculator. Calculator को चलाने से पहले मैथमेटिक्स नहीं आएगी तो आपको प्रॉब्लम होगी दोस्तों। सो इस मैथमेटिक्स को देखिए, मतलब shear wall को समझिए कि क्या क्या चीजें shear wall में होती हैं और क्या क्या हमें नहीं पता है, कितने टाइप्स होते हैं, कौन सा टाइप कहां पे यूज करते हैं। अगर ये नहीं पता है तो आप इंटरव्यू कैसे क्रैक करोगे स्ट्रक्चर का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि भाई इसके टाइप्स क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसकी थिकनेस क्या रखते हैं, कहां लगाते हैं, क्यों लगाते हैं, कहां सेफ रहता है, कहां सेफ नहीं रहता है, कब डिजाइन करना चाहिए, ये सारे क्वेश्चंस हैं इंटरव्यू के। आप इनको चाहे तो लिख लीजिए और इस वीडियो को देखने के बाद आपको कंप्लीट हो जाएगा। तो आप इसको देखिए और देखने के बाद मुझे जरूर फीडबैक दीजिएगा कि हाँ जी सर बहुत अच्छा है। ये मेरे लाइव सेशन का एक पार्ट है तो डेफिनेटली आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि लाइव सेशंस में मैं हमेशा अपने टॉपिक के साथ डिस्कस करता हूं। और जितने लोग भी स्टैट प्रो के अभी लेक्चर्स के लिए खोज रहे हैं कि यार मैं स्टैट प्रो कहाँ करूं, कैसे करूं, अगर आपको सिर्फ स्टैट प्रो करना है तो कहीं और कर जाना, बट अगर आपको सही से कॉन्सेप्ट के साथ प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस के साथ अगर स्टैट प्रो सीखना है तो मेरी फ्राइडे को एक बैच स्टार्ट हो रही है, फटाफट जाके उसको रजिस्ट्रेशन कर लेना। मेरे व्हाट्सएप नंबर nine seven nine two six two one one two one पे फटाफट जाके आप बुक कर लो सीट को, आपके लिए बेहतर रहेगा। और साथ ही साथ उसी का एग्जाम्पल यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे shear wall हम लोग किस तरीके से पढ़ते हैं कंपेयर टू जो जस्ट हम प्लेट लगाते हैं, प्लेट नहीं लगाते हैं। यहाँ पे देखिए इसके टाइप्स हम लोग प्रॉपर डिस्कस करते हैं, फिर जाके इस चीज को सॉफ्टवेयर पे करते हैं। तो चलिए वीडियो को देखिए और वीडियो को देखने के बाद मुझे कमेंट करिएगा कि आपको manual design आती है क्या, कितने लोगों को आती है मैं देखना चाहूंगा, और कितने लोगों को सारे टाइप्स पहले से याद थे वो भी नीचे कमेंट करना, और कितने लोग चाहते हो कि रिटेनिंग वॉल के बारे में भी डिस्कस करूं वो भी मुझे बताना। चलिए वीडियो को आप देखिए।
What is shear wall? Vertical plate like RC wall. Start at foundation level and or continuous throughout the building's height. Why shear wall is provided? Structural member used to resist the lateral force. Horizontal force को resist करने के लिए इसको use करते हैं और provide strength and stiffness to control the lateral displacement. Strength and stiffness for control the lateral displacement. Minimum thickness 150mm and maximum is 400mm. Okay, तो ये इस तरीके से आ गया। और इसके बाद SIMPLE RECTANGULAR TYPE का टाइप है पहला, दूसरा है कपल वॉल, तीसरा है RIGID FRAME SHEAR WALL, चौथा है framed wall with HCT infill, और उसके बाद पांचवा है COLUMN SUPPORT SHEAR WALL, और छठा है CORE TYPE SHEAR WALL। चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं सबके बारे में। देखिए पहला जो इंपॉर्टेंट है, जो हम लोग ज्यादातर करते हैं और जो आज का हमारा टॉपिक है, ये है SIMPLE RECTANGULAR TYPE, क्योंकि इसी का ज्यादा इफेक्ट पड़ता है हमें जहाँ पे बिल्डिंग ट्विस्ट होती है, ट्विस्टिंग होने खतरा रहता है, या जहाँ से आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स आने का खतरा ज़्यादा है, वहाँ पे हम क्या करते हैं, SIMPLE RECTANGULAR TYPE की मेशिंग्स करते हैं। देखिए आप लिखा है wall is provided monolithically between two column, monolithically मतलब उनके साथ में, दो कॉलम्स के साथ। Okay, strong and more ductile बनाने के लिए पूरे स्ट्रक्चर को। तो आपने देखा होगा शॉपिंग मॉल वगैरह में देखना कभी, उसमें जो बैक एंड्स मतलब पीछे की जो वॉल होगी उसको पूरा कंक्रीट का बनाते हैं। रीजन क्या है, पीछे वो लोग स्टोर रूम रखते हैं, तो स्टोर रूम में क्या होता है कि dead load sorry live load उसका ज्यादा रहता है, तो इसकी वजह से वो पीछे रखते हैं। दूसरा रीजन रहता है वहाँ पे लिफ्ट भी रखते हैं, स्टोर रूम वाला लिफ्ट अलग होता है और आप लोग के लिए जो बीच में स्टे-, स्टेयर्स का लिफ्ट लगाते हैं वो अलग रहता है। तो इसकी वजह से शॉपिंग मॉल वगैरह में हमेशा लास्ट में देखोगे तो कंक्रीट की वॉल बनी रहेगी। और यहाँ पे होता है कपल वॉल नेक्स्ट। और इस, ये जो लगाते हैं इसको लगाने टाइम फंक्शन देखना पड़ता है कि कहाँ पे, अ, खतरा ज्यादा रहेगा या कहाँ से, अ, ये भागने की कोशिश मतलब ट्विस्ट करने की कोशिश करेगी स्ट्रक्चर्स। ओके, नेक्स्ट है आपका कपल वॉल। कपल वॉल क्या होता है? कपल वॉल यानी कि आपका दो बिल्डिंग्स है, आपने देखा होगा अपने हॉस्टल में, देखिएगा, याद करिए हॉस्टल कॉलेज का, जिसमें फर्स्ट ईयर की एक बिल्डिंग रही होगी और एक सेकेंड ईयर की बिल्डिंग रही होगी। इन दोनों बिल्डिंग्स को कनेक्ट करने के लिए एक बीच से shear wall गया होगा, बीच से shear wall गया होगा। अब आप बोलोगे सर वो वॉल थोड़ी थी, वो तो डीप बीम थी। हाँ, वो डीप बीम थी, उसी का दूसरा नाम होता है कपल वॉल। एक्चुअली क्या होता है कि एक बीम की लिमिट होती है, वहां तक ही बीम जाती है, बट जब लॉन्गर स्पैन हो जाता है तो बीम को डीप बीम देना पड़ता है, और जब डीप बीम देते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं कपल वॉल, जो कि सपोर्ट करता है। क्योंकि नॉर्मल अगर 230 का अगर आप, अ, बीम दे दिए और आपका स्पैन जो है हॉस्टल का कितना बड़ा बड़ा रहता है तो प्रॉब्लम हो जाएगी। नेक्स्ट होता है RIGID FRAME SHEAR WALL। ये क्या होता है भाई? आपने देखा होगा साउथ की मूवीज में देखना, ढेर सारे मूवीज ऐसे रहते हैं जिसमें वो लोग, अ, ऐसे बड़े ढेर सारे स्ट्रक्चर्स बनाते हैं और ऊपर हेलीकॉप्टर उनका रुकता है, फिर वहां से वो फेंकता है किसी हीरो को, हीरोइन को पकड़ता है। तो ये क्या है कि जो high rise buildings होती है उसमें अगर हम रेक्टेंगुलर टाइप shear wall डालेंगे, और रेक्टेंगुलर टाइप shear wall डालने से प्रॉब्लम क्या होगी कि वो लेके, अ, क्या बोलते हैं गिर जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका डेड लोड बहुत बढ़ जाएगा। जो रेक्टेंगुलर टाइप shear wall होता है, आ, ये shear wall आप देखिए, अब ये shear wall जो है अगर ये हम लोग ऐसे ही कंक्रीटिंग करते चले गए थ्री हंड्रेड एम एम का दस फ्लोर बीस, बीस फ्लोर तक, तो कितना ज्यादा डेड लोड एक तरफ बढ़ जाएगा। और आप चारों तरफ तो आप लगाओगे नहीं, एक तरफ बढ़ जाएगा तो क्या होगा कि एक तरफ बैलेंसिंग ज्यादा है तो क्या हो जाएगा, झुक जाएगी बिल्डिंग। इसलिए ऐसे प्लेस पे क्या करते हैं, ऐसे प्लेस पे ट्रस मेंबर्स यूज करते हैं, इस तरीके से स्टील के ट्रस मेंबर्स यूज करते हैं और उनके साथ इस तरीके के कॉलम्स अटैच कर देते हैं। ये देखिए कॉलम्स अटैच कर दिया, और कॉलम्स अटैच करने के बाद अब इसके ऊपर ऊपर से कांच लगा देते हैं, मतलब फाइबर्स लगा देते हैं। तो ये किसके लिए है, प्रोवाइड ग्रेटर लेटरल रिजिडिटी, ठीक है, और can be built up twenty to twenty five floors.
Composed of compressed panels, मतलब ऐसे पैनल्स बना के, स्टील स्ट्रक्चर के पैनल्स बना के उसके थ्रू हम लोग लगाते हैं ऊपर तक। आजकल ये मैक्सिमम बिल्डिंग्स जो भी आपको बड़ी बिल्डिंग देखोगे उसमें देखना एक, एक तरफ तो जरूर पूरा का पूरा इस तरीके से वॉल डाल देते हैं। उसका रीजन क्या होता है, एक तो डेड लोड कम हो जाता है और दूसरा चीज की लुक भी इसका अच्छा देखने लगता है, कांच का पूरा का पूरा बिल्डिंग हो जाता है। नोएडा, दिल्ली, ये सब जगहों पे देखो तो ये सारी बिल्डिंग लगभग लगभग ऐसी बन रही है। नेक्स्ट है आपका framed wall with HCT infill. HCT क्या होता है? हॉलो क्ले टाइल। देखो यहाँ लिखा रहेगा कहीं पे हॉलो क्ले टाइल। और ये जो देख रहे हो आप यहाँ पे ग्रे कलर का, पीछे ग्रे कलर का, ये ग्रे कलर का, ये ग्रे कलर का, ये क्या है? यही HCT है। क्या है ये? HCT। ये करता क्या है ये? ये हॉलो क्ले टाइल है। क्या है ये? हॉलो क्ले टाइल। और जो बीच में आप देख रहे हैं ब्लू कलर का, ये क्या है? ये है आपका CFRP। क्या है? CFRP। ये क्या होता है भाई? Carbon fibre reinforced polymer. Carbon fibre reinforced polymer. काम क्या है इनका? ये सिंबल्स याद करिए आपको कहाँ पे मिला था, लास्ट टाइम आपने कहाँ पे देखा था ये सिंबल्स को। आपने ये सिंबल देखे होंगे कई जगहों पे, बस ध्यान नहीं दिए होंगे। रेलवे प्लेटफॉर्म्स पे अगर याद हो तो ऐसा सिंबल आप शायद देखे हो, ठीक है। ऐसी जगहों पे जहाँ पे आपका घर के बगल से रेलवे की लाइनें गई हुई है, वहां पे देख सकते हो आप ऐसे सिंबल्स को। तो ये सिंबल्स के काम क्या होते हैं? इनके काम ये होते हैं, ये भी मान लीजिए अभी रेलवे का प्लेटफॉर्म है और ये नीचे का कंक्रीट भी होता है तो हैवी भी होता है ये। अब प्लेटफॉर्म पे क्या होता है कि आप देखते हो कि आपकी जो गाड़ियां होती हैं, कभी भी ट्रेन की जो गाड़ियां होती हैं वो कहीं भी रास्ते में नहीं रुकना चाहती हैं। अभी आपने याद हो तो पंजाब वाला कांड सुना होगा आपने। पंजाब वाले कांड में क्या हुआ था कि अ, अ, जो लंका दहन के टाइम पे बीच में कुछ लोग खड़े थे पटरी पे, लगभग 100 लोगों को ट्रेन दबाती हुई चली गई। उसका रीजन पता है आपको? उसका रीजन ये था कि अगर उस टाइम पे वो ब्रेक ले लेता, अगर उस टाइम पे वो अचानक से ब्रेक ले लेता तो उसका एक्शन बहुत ज्यादा होता, क्योंकि वो वो एक्सप्रेस थी, ठीक है। अब उसका एक्शन जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा उसको रिएक्शन मिलेगा ऊपर से, न्यूटन्स लॉ। तो अब क्या हो रहा है कि एक्शन दिया तो रिएक्शन होगा, रिएक्शन में क्या होता पता है क्या? रिएक्शन में होता कि उसकी जो ट्रेन थी वो पलट जाती, पहली बात तो ये, और नहीं पलटती तो एक काम तो जरूर होता, आप उसकी जो ट्रेन थी उसके अलाइनमेंट गड़बड़ हो जाता, अलाइनमेंट पूरी की पूरी टेढ़ी हो जाती कई किलोमीटर तक, और पूरा का पूरा ट्रेन जो होता है, मैं तो अंदर से बैठ के देखा हूँ उस, उसके इंजन पे, वो कुछ नहीं रहता, सिर्फ अलाइनमेंट पे चलाना रहता है, ड्राइवर का कोई काम नहीं रहता खास, सिर्फ अलाइनमेंट पे चला दिया, वो सिग्नल दे दिया, वो ले जा चला जाएगा। तो अलाइनमेंट अगर गड़बड़ हुआ तो पीछे के जितने लोड्स आ रहे हैं, पीछे जितनी ट्रेन आ रही है, सब फटाफट गिरती चली जाएंगी, गिरती चली जाएंगी। तो इससे बेटर है कि 100 लोगों को मार दो। ये इसका क्या काम हुआ फिर उसमें, ये जो है ये क्या करता है कि अभी जब आप देखते होंगे रेलवे प्लेटफॉर्म पे बहुत क्राउड रहता है। अब अगर उस क्राउड में हॉर्न बजा और हॉर्न अगर बहुत तेज बजा तो एक्चुअली उसका जो ट्रेन का हॉर्न होता है बहुत तेज होता ही है, उसका रीजन है तेज रहने का, दूर तक सुनाई दे। तो अगर हॉर्न तेज है तो प्रॉब्लम क्या होती है कि अगर सिक्स नंबर वाला प्लेटफॉर्म वाला है, काम उसको है, लेकिन वो वन नंबर पर ट्रेन आई तो भी उसने सोचा मेरी ट्रेन आ गई क्या, जल्दी जल्दी से सब भगदड़ मच जाती है। और जब भगदड़ मच जाएगी आपको पता है कि उसमें बहुत से एक्सीडेंट होने के चांसेस रहते हैं, तो इसमें तो दिक्कत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारे पास अगर ट्रेन आ रही है तो प्लेटफॉर्म नंबर वन और प्लेटफॉर्म नंबर टू पे सुनाई दे, हम बस इतना चाहते हैं, वन और टू पे सुनाई दे, इसके अलावा किसी को ना सुनाई दे, यही हम चाहते हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं, प्लेटफॉर्म्स पे ऐसे सिंबल्स लगा देते हैं। और इसमें क्या होता है, जो CFRP है ये आवाज को खींचता है, खींच लेता है आवाज को, और इसके बाद जो आपका ये HCT है ये क्या कहते हैं, उसको अब्जॉर्ब कर लेता है, खींच के अंदर उसको एसेट कर लेता है उसको। उससे क्या होता है, बाहर साउंड नहीं जाती है। तो जो रेलवे का साउंड है उसको बहुत ज्यादा हद तक इसको ये खींच लेता है। ये केवल यहीं पे नहीं यूज होता है, आजकल HCT और CFRP जो है वो आपके ब्रिक्स भी बन रहे हैं HCT के। तो आप देखते होंगे फ्लाईओवर्स के नीचे भी, जो आप देखते होंगे बड़े-बड़े फ्लाईओवर्स, फ्लाईओवर के नीचे देखिए जो ग्रे कलर की जो आप वॉल देखते हैं, वो वॉल जो रहती है वो HCT walls रहती है। उसका फायदा क्या होता है, आप फ्लाईओवर के ऊपर से जा रहे हैं, कितना ज्यादा हॉर्न, टायर साउंड्स वगैरह वगैरह हो रहे हैं, और फ्लाईओवर के जस्ट बगल से आप रोड भी निकाले हैं, तो जो रोड से जा रहे हैं वो कंफ्यूज ना हो कहाँ से आवाज आ रही है, इसलिए वहां पे HCT लगा देते हैं, हॉलो क्ले टाइल लगा देते हैं। उसके अलावा अभी देखते होंगे आप लोग अपने बचपन में याद हो आपको, तो जो ऑडिटोरियम्स वगैरह होते हैं, मतलब जो वहाँ पे हम लोग मूवीज वगैरह देखते थे, वहाँ पे क्या होता था कि एक जलता था तो क्या होता था, चारों तरफ से आवाज आती थी कि अरे वहाँ पे तो वो सिनेमा हॉल है वो। बट अभी देख रहे हैं आप लोग एक, जैसे कि अभी हम लोग देखते हैं सी, अपना क्या बोलते हैं उसको यार, सिनेपोलिस है और क्या वो क्या उसको बिग बज, आ, क्या पता नहीं यार मुझे याद नहीं, सिनेपोलिस होता है। वो क्या होता है सिनेपोलिस वगैरह में एक थिएटर पे कई ढेर सारे आ, क्या बोलते हैं मूवीज चलते रहते हैं। कैसे पॉसिबल है? क्योंकि वो लोग CFRP और HCT के ब्रिक्स यूज करते हैं, तो उनका जो साउंड है एक रूम में ही एक, मतलब उसका जो उस रूम का साउंड है केवल उसी रूम में सुनाई देता है, दूसरे रूम में वो जाके सुनाई नहीं देता है। पहले क्या होता था, पहले बम्बो लगाते थे, तो ऑफकोर्स वो भी काम करता है, तो वो जो काम करता है, हाँ से ये सिनेमैक्स, ये देखो ये लोग को सब पता है। तो वो क्या बोलते हैं, वो उसमें क्या होता था कि बम्बो में क्या होता था कि आवाज जो आती थी कम तो हो जाती थी बट खत्म नहीं होती थी। बट CFRP में और HCT में क्या होता है, आवाज पूरी की पूरी वहीं पे उसी रूम में खत्म। इवन अगर आपको याद हो तो आप जब थोड़ा सा भी गेट के बाहर गए बाथरूम करने के लिए, फिर भी देखेंगे तो आवाज आपकी मतलब सिनेमा हॉल की जो आवाज रहती है गायब हो जाती है, इतना तेज एब्जॉर्बिंग है। तो ये और उसके वजह उसके वजह से आपको साउंड साउंड भी बहुत अच्छा सुनाई देता है, क्योंकि उसका साउंड बाहर निकलता ही नहीं है, उसी के अंदर आपको सुनाई देता है। तो ये इसके फायदे होते हैं HCT के। और अपने घरों में भी यूज कर सकते हैं। मान लीजिए आपके मीटिंग रूम बना रहे कोई, अब आपके घर में अगर देखते होंगे आप थोड़ा सा आवाज करते होंगे दूसरे कमरे में सुनाई देता होगा। तो रीजन क्या है, क्योंकि रीजन ये है कि आपका जो ब्रिक है वो आपका हॉलो नहीं है, सॉलिड है, वो क्या करता है आवाज को क्रॉस कर देता है। बट HCT यूज करेंगे तो आपके मीटिंग का जो रूम है उसका आवाज कहीं दूसरे रूम में नहीं जाएगा।
नेक्स्ट है आपका column support shear wall. Column support shear wall क्या होता है? आप देखते होंगे दुनिया के जो सबसे बड़े-बड़े कंस्ट्रक्शन होते हैं कहाँ पे होते हैं, मैक्सिमम कहाँ पे होते हैं? आपको बोलोगे सर दुबई में, करेक्ट। और आपको पता है कि जो बियरिंग कैपेसिटी होती है, अगर मान लीजिए आपके पास एक फाउंटेन पेन है या कोई पेन है, उस पेन को एक बार अगर आप सैंड के अंदर डालो और उसके बाद उसको फूको तो गिर जाएगा। बट उसी पेन को अगर आप एक सॉइल के अंदर डालो और फिर फूकोगे नहीं गिरेगा। क्यों? क्योंकि सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी ज्यादा होती है कंपेयर टू सैंड। देखते हो कि आप लोग सैंड में गिर भी जाते होंगे, बट, uh, सॉइल में आप कभी गिरते नहीं हो। लेकिन फिर भी अगर देखो तो अब दुनिया की जो सबसे बड़ी बड़ी बिल्डिंग है वो लोग कौन बना रहा है, वो पूरे के पूरे बना रहे हैं दुबई वाले। तो करते क्या है, एक तो उनका सबसे मेन फंडा है कि वो लोग सॉइल रिप्लेसमेंट कर देते हैं, मतलब सैंड हटा के सॉइल डाल देते हैं। लेकिन आपको पता है, आप लोग तो भी यूज करते होंगे कि जो सॉइल अगर एक्स्ट्रा डाला हुआ है तो उसकी जो स्ट्रेंथ रहती है उतनी नहीं रहती है जितना स्ट्रेंथ, अ, जो प्रॉपर पहले से सॉइल है उसके लिए। तो लोग क्या करते हैं, वो लोग ऐसे ही कॉलम्स क्रिएट करने के बाद आई सेक्शन बड़े-बड़े लेते हैं और उस सेक्शंस को ड्रिल कर देते हैं अपने मेन कॉलम के साथ, और चारों तरफ से आपके कॉलम्स को क्लोज कर देते हैं। फिर छोटे-छोटे ऐसे सब कॉलम्स, सॉरी सब बीम्स और उसके बाद, अ, मेन बीम्स ऐसे अलग लगा देते हैं। उससे क्या होता है, आपकी बिल्डिंग जो है चारों तरफ से पैक हो जाती है। और जब पैक हो जाएगी तो अब इधर से गिरना चाहेगी तो उधर वाला रोकेगा, उधर वाला गिरेगी तो उधर वाला रोकेगा। इसकी वजह से आपकी बिल्डिंग जो है वो लॉन्ग लाइफ बना रहता है और वो काफी हद तक अच्छा होता है। नेक्स्ट है आपका core type shear wall. Core type shear wall क्या होता है? अभी आप देखते होंगे आप सब, अ, जो आपका लिफ्ट है, लिफ्ट में आप लोग जब एंट्री करते होंगे तो एक साथ 10 लोग 8 लोग एंट्री करते होंगे, करेक्ट। अब सोचो कि 8 लोग 10 लोग एंट्री करते हैं फिर भी आपका लिफ्ट गिरता नहीं है। आप बोलोगे हाँ सर। तो एक्चुअली क्या होता है कि जो आपका ब्रिक है, आपको पता होना चाहिए, अगर हम ब्रिक की वहां पे वॉल लगा दें तो डेफिनेटली देख लीजिएगा आप बहुत ही कम दिनों में वो लेके गिर जाएगा। अगर ब्रिक का वॉल है तो लेके वो गिर जाएगा। रीजन क्या है? क्योंकि ब्रिक जो होता है वो कंप्रेसिव मेंबर होता है। ब्रिक क्या होता है? वो कंप्रेसिव मेंबर। ये क्या होता है भाई? कंप्रेसिव मेंबर, अ, जो क्या होता है कि वो अपने जो उसको जो तुमने कोई पेन किया है उसको तुमने अगर, अ, क्या बोलते हैं लोड दिया है तो अकेले एब्जॉर्ब करने की कोशिश करता है वो। वो उसका काम ये नहीं कि भाई तुम भी ले लो तुम भी ले लो। तो क्या होगा, ब्रिक को अगर लोड दिया 10 लोग एक साथ चढ़े तो पूरा का पूरा ब्रिक अकेले उठाने की कोशिश करेगा। बट अगर वहीं पर स्टील रहेगा, स्टील यूज क्यों कर रहे हैं वहां पे, स्टील वहां पर रहेगा तो स्टील क्या करेगा, वहां का जो लोड है उस लोड को ऊपर नीचे ट्रांसफर कर देगा, उस लोड को ऊपर नीचे ट्रांसफर कर देगा। ये फायदा होता है उससे, इसलिए आरसीसी की वॉल यूज करते हैं। अब देखते होंगे आप लोग स्टेयरकेस में, ये core type shear wall staircase में भी यूज होता है। जो आप लोग वेस्ट स्लैब के नाम से जानते हो वो actually core type shear wall है वो। उसमें क्या हो रहा है अब, अ, जैसे कि आपका ब्रिक का वॉल है, अब, अ, देखो किसी लोग घरों में बना होगा, मेरे घर में पुराने वाले में बना हुआ है। जैसे हम लोग उसके ऊपर जाते हैं झन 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 आवाज आती है, और प्लस अगर उस पर बहुत ढेर सारे लोग आ जाए तो मुझे लगता है लेकिन वो गिर जाएगा। बट आप जो आरसीसी का बनाते हो अपना स्टेयरकेस, क्या रहता है उसमें, चाहे जितने लोग जाओ कोई प्रॉब्लम नहीं होती। स्कूल वगैरह में देखते हो, स्कूल वगैरह में क्या होता है, एक साथ लाइव लोड निकलता है, चार बजे बच्चों की छुट्टी हुई, सब भागना चाहते हैं एक साथ। याद करो अपने स्कूल के दिन, सब लोग भागना चाहते थे। अब जब भाग रहे हो तो एक साथ लाइव लोड जा रहा था। अब एक साथ लाइव लोड में अगर आपका वहाँ पे वेस्ट स्लैब नहीं है, मतलब यहाँ पे कोर टाइप shear wall नहीं है, तो क्या करेगा वो, अकेले वो झेलने की कोशिश करेगा और लेके गिर जाएगा। बट अगर कोर टाइप shear wall है तो आपका स्टेयरकेस में आप लाइव लोड लेके गए तो आपके लोड को ग्रेविटी पे ट्रांसफर कर देगा, मतलब अर्थ पे ट्रांसफर कर देगा। जब अर्थ पे ट्रांसफर कर दिया तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं आपको, है ना। तो इस तरीके से ही हो जाता है। हाँ, वाटर टैंक और सेप्टिक टैंक में भी करते हैं। मेन रीजन यही रहता है क्योंकि हम लोग दिन भर उसके ऊपर, अ, वो लोड लगा के रखे हुए हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका, ये आप देख रहे होंगे, अब ये सिंबल्स आप याद करिए आपने कहाँ पे देखा था लास्ट टाइम, आप सबने देखा है बट, अ, क्या बोलते हैं याद नहीं होगा। आप लोग अंडरग्राउंड कोई फ्लाईओवर को जब क्रॉस करते हैं तो फ्लाईओवर जो बड़े-बड़े रहते हैं और जो टनल वनल टाइप के रहते हैं, तो उसमें क्या होता है, उसमें आपको सर आवाज आती है वो ढेर सारी। तो जब वहाँ पे आप गाड़ी चलाइए तो आपको लगता है पीछे से कोई गाड़ी आ रही है, पीछे से कोई गाड़ी आ रही है, और वहाँ पे एक्सीडेंट बहुत होते हैं। आप वहाँ पे अगर पूछिएगा किसी से, बताएंगे कि यार सच में यहाँ पे एक्सीडेंट बहुत होते हैं। रीजन क्या होता है, लोगों को लगता है पीछे से कोई आ रहा है तो टेढ़ा मेढ़ा चलाने लगते हैं, साइड देने लगते हैं लोगों का, जबकि पीछे से कोई नहीं आता रहता है। तो वो क्यों होता है ऐसा कि पीछे से आ रहे हैं, क्योंकि ऊपर की जो साउंड्स है, ऊपर एक तो गाड़ियां जा रही हैं, प्लस उस चारों तरफ से क्लोज है वो, तो उसका प्रेशर निकल नहीं पा रहा है। उसको साउंड को एब्जॉर्ब करने के लिए हमको जो अच्छे जगह पर आप टनल वगैरह देखेंगे या फ्लाईओवर देखेंगे, वहाँ पे CFRP carbon fibre reinforce polymer का एक यहाँ पे बीम डाल देते हैं। वो बीम क्या करता है, सारे साउंड को खींच लेता है। और साउंड को खींचने से फायदा, फायदा ये होता है कि आपको पता ही नहीं चलेगा आप टनल के नीचे जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। बहुत जगहों पे होता है, कई जगहों पे हिडन होता है और कई जगहों पे बाहर से लगा देते हैं, इसको लगाना चाहिए। और ये जो रेड कलर की ब्रिक दे रहे हैं, एक्चुअली ये अपने यहाँ जो यूज होती है ग्रे कलर की होती है। तो ये करता क्या है, ये वही है जो आप फ्लाईओवर के नीचे देखते हो ग्रे कलर की ब्रिक्स, वही उसी तरीके से हॉलो ब्रिक्स होती है। ये क्या करता है, ये साउंड को एब्जॉर्ब कर लेता है। उससे क्या होता है कि आप फ्लाईओवर के बगल से जा सकते हैं और कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। चलो, लोकेशन ऑफ shear wall कैसे डिसाइड करें, shear wall की लोकेशन कहाँ पे बनाना चाहिए। Located symmetrically to avoid the ill effect of twisting, मतलब सिमेट्रिकल बनाओ ये, और कहाँ पे बनाओ, जहां पे ट्विस्टिंग को रोकने का, आ, जरूरत हो, जहां से हम ट्विस्टिंग को रोक सके ऐसी जगह पे ही इसको हमको बनाना चाहिए। Can be located at exterior और इंटीरियर, मतलब बाहर भी लगा सकते हो और अंदर भी लगा सकते हो, लेकिन more effective when you located along exterior perimeter of the buildings. क्यों भाई, बाहर लगाने से, अ, ज्यादा फायदा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये just like a security guard है। ये क्या है, ये सिक्योरिटी गार्ड है। अब आपने सिक्योरिटी गार्ड लगाया हुआ है, अगर आप अपार्टमेंट के अंदर लगाएंगे तो फायदा है या गेट के बाहर लगाएंगे तो फायदा है। ऑफकोर्स गेट के बाहर लगाएंगे तो। उसी तरीके से बिल्डिंग पे जो इफेक्ट आने वाला है सबसे ज्यादा वो आउटर पोर्शन पे आएगा ना, विंड का प्रेशर सबसे ज्यादा। तो जब आउटर पोर्शन पे आएगा तो वहीं पे ट्विस्टिंग होने का ज्यादा खतरा रहेगा, और जब वहीं पे ट्विस्टिंग होने का ज्यादा खतरा रहेगा तो हम डेफिनेटली क्या करेंगे, वहीं पर हम लोग shear wall को लगाएंगे।
होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको समझ में आया होगा। तो मैं इसी तरीके से जो भी हमारे टॉपिक्स होते हैं, पहले मैं टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करता हूं, मैं उसकी थ्योरी पे जाता हूं, क्योंकि यार मैं हमेशा बोलता हूं कि यार अगर कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर है तो फिर सॉफ्टवेयर पे करके क्या करोगी। तो मेरा पहला कॉन्सेप्ट इस तरीके से रहता है। इसके बाद हम लोग सॉफ्टवेयर पे करते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं सॉफ्टवेयर के लिए भी यहाँ पे वीडियो अपलोड करूँ तो प्लीज मुझे बताना। और साथ ही साथ जितने लोग अभी कंफ्यूज होंगे कि मैं वीडियो अपने स्ट्रक्चर को कैसे डिजाइन करूँ, कॉलम का साइज कितना लूँ, बीम का साइज कितना लूँ, फ्राइडे की बैच ज्वाइन कर लो। आपको मैं बता रहा हूँ, मैंने सारा फीस उस हटा दिया। कितना फीस था? फिफ्टीन थाउजेंड फीस था। मैंने सेवन पॉइंट फाइव के किया था, बट फिर भी कुछ बच्चों ने बोला सर मैं नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैंने सिर्फ और सिर्फ फाइव थाउजेंड कर दिया, जिसमें ना केवल स्टैट प्रो पढ़ा रहा हूँ, स्टैट प्रो के साथ जितने मैनुअल कॉन्सेप्ट्स की जरूरत है सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहा हूँ। साथ ही साथ अगर आप खुद की कंपनी खोलते हो, खुद का प्रोजेक्ट हैंडल करना है, तो पूरा ओवरव्यू दे रहा हूँ कि किस तरीके से अपना खुद का प्रोजेक्ट साइट पे कैसे चूज करना चाहिए, वहां से लेके सॉइल की टेस्टिंग कैसे करनी चाहिए, वहां से लेके मटेरियल की टेस्टिंग कैसे करनी चाहिए, वहां से लेके स्ट्रक्चर की डिजाइन, बीआईएम की डिजाइन, पूरा का पूरा ओवरव्यू आपको बता रहा हूं कि भाई ऐसे ऐसे आपने प्रोजेक्ट को करते हैं तो आप एक एंटरप्रेन्योर भी बन सकते हो। इस कोर्स को करने के बाद ज्वाइन कर लो। उसके बाद आपको अगर अच्छा लगेगा तो मुझे बताइएगा, बुरा लगेगा तो बताइएगा, मैं आपको रिटर्न कर दूंगा मनी, क्योंकि मैं हमेशा हंड्रेड परसेंट अपना देता हूं और मेरा कंटेंट हमेशा यूनिक कंटेंट होता है, ना कहीं की कॉपी ना कुछ, आपको ये बहुत अच्छे से पता होगा। मैं तो गूगल की भी कॉपी नहीं करता हूं, मैं सिर्फ वो बुक, सिर्फ बुक्स पढ़ता हूं और अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस को वहां पर शेयर करता हूं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।